सबसे पहले आप सभी बच्चों को मैं बहुत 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 थैंक्यू बोलना चाहता हूँ क्योंकि इतने कम समय में आपने जो हमारे चैनल को प्यार दिया है और आपने जो हमारे चैनल को सपोर्ट किया है उससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है आपके इतने अच्छे-अच्छे इतने सारे comment आते हैं ہमारे पास कि सर हमारी पढ़ाई चल रही है आपके साथ हमारे स्कूल में बहुत अच्छे marks आये हैं तो ये सब पढ़ कर ये सब सुनकर मुझे भी बहुत motivation मिनती है और बच्चो मैं चाहता हूँ कि मैं इसी तरह आपको 100% best quality content provide करता रहूँ ताकि आपके school में और आपके final exams में marks बहुत अच्छे हैं अब इस छोटे से video message में मैं आपको एक बहुती interesting चीज बताने आया हूँ क्या आपको पता है जब आप हमारी videos को देखते हैं तो नीचे आपको एक thanks का बटन नजर आता है ये YouTube का एक बहुती amazing feature है जिसको बोलते हैं super thanks आप सभी बच्चों के प्यार और आप सभी बच्चों के ही community को मिला कर हमारा ये channel बनता है अब जो भी आप बच्चे अगर हमारी video series को enjoy करते हैं और इससे अच्छे से पढ़ाई करते हैं तो आप अपना एक छोटा सा super thanks हमारे पास इस button के थूप भेज सकते हैं अब आपको लगेगा कि sir ये super thanks हम आपको क्यों भेजें हम आपको ये एक रुपे भी क्यों दें तो बच्चो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये super thanks सिर्फ रुपे का नहीं होता ये super thanks होता है एक feeling का एक support का और एक हमारे दिल से दिल के connection का और इसके अलावा हमारा जितना भी super thanks के थूप फंड रेज होता है वो सीधा जाता है बच्चो हमारे RKG Foundation में RKG Foundation हमारा एक NGO है जिसके तहत हम class 6 से लेकर class 12 के सभी under privileged students को उनके education में मदद करते हैं तो बच्चो आपका एक छोटा सा support हमारे channel को motivation देता है हमें प्रुचसाहित करता है कि हम और भैतर content आपके लिए बनाए और हमारी पूरी कोशिश रहती है कि आपको 100% इस तरह से content प्रोवाइट किया जाए कि आप अपने marks बहुत अच्छे से score करें तो आप जब भी मेरी कोई video अगर enjoy करें और उसमें आपको पढ़ने में मज़ा आए आपकी कोई नई learning हो, कोई value addition मिले तो please अपना support जरूर दीजेगा आपका ये छोटा सा support शायद किसी और बच्चे की indirectly मदद भी करते तो बच्चो बहुत बहुत प्यार आप सभी बच्चों को और हाँ, जितने भी super thanks हमें मिलेंगे उन सारे super purchasers को मेरी तरफ से मिलेगा special shout out आपका comment तो अलग से pinned होगा ही और साथी साथ हमारे community post पे मैं सभी हमारे super purchasers को अलग से thanks बोलूँगा तो बच्चो ये ही छोटा सा video message में आपके साथ लेकर आया था और I hope आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही हो और आगे भी चलती रहेगी बाकी वीडियो पूरी complete देखना पढ़ाई इस lecture की complete करना और अपने जो regular comments आप करते हो वो जरूर जरूर करना Thank you so much Hello बच्चो, आज हम करेंगे आपके साथ revise हमारा Indian economy का last chapter जिसका नाम है India and Neighbors तो ये हमारे Indian economy का सबसे छोटा chapter है तो इसका revision भी super fast तरीके से असानी से हो जाएगा तो इस chapter के अंदर बस हमें कुछ interesting facts के बारे में पढ़ना होता है और हमारे जो दो main neighboring countries हैं पाकिस्तान और चाइना उनके बारे में थोड़ा थोड़ा समझना होता है तो शुरू करते हैं हमारा chapter तो जैसा की chapter की शुरुवात है जो तीनों हमारे developing countries हैं यानि की India, Pakistan और चाइना अगर हम तीनों की history की शुरुवात करें तो तीनों की कहानी लगबग लगबग एक समय से ही शुरू हुई थी यानि की अगर तीनों की independence की मैं बात करूँ तो वो almost almost एक ही time पर हुई थी तो सबसे पहले अगर हम बात करें चाइना की तो चाइना को 1949 में कह सकते हैं independence मिली इंडिया को भी लगबग उसी time 1947 और पाकिस्तान को भी 1947 में independence मिली तो तीनों की एक तरह से development की शुरुवात एक समय से ही हुई अब उसके बाद क्या हुआ वो देखते हैं तो सबसे पहले जब 5-year plans बनने शुरू हुए तो भारत का पहला 5-year plan बना 1951 में पाकिस्तान का पहला 5-year plan बना 1956 में जबकि चाइना का पहला 5-year plan बना 1953 में अब इंडिया और पाकिस्तान के अंदर जो शुरू-शुरू में जाधा dominance था वो था public sector का यानि की सरकार का और चाइना के अंदर 1978 में ही reforms आ गये थे तो चाइना की बात अगर हम करेंगे तो चाइना इंडिया और पाकिस्तान के comparison में थोड़ा जल्दी reform लेके आगे भढ़ना शुरू कर चुका था इसके अलावा अगर हम बात करें 1980s तक की तो तीनों ही countries की growth rate लगबग लगबग बराबर थी per capita income भी बराबर सी ही थी अब चाइना तो निकल गया आगे लेकिन पाकिस्तान और इंडिया थोड़ा थोड़ा रहे गए पीछे तो अब इस chapter में हमें one by one दोनों countries के बारे में पढ़ना है और उसके बाद comparison करना है और last में appraisal करना है तो सबसे पहले country हम पढ़ेंगे चाइना तो चाइना के बारे में आपको सब पता ही है basically चाइना जो है वो one of the oldest civilization है दुनिया का चाइना इस्टन एशिया में आता है और ये दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा country है population की अगर हम बात करें तो चाइना दुनिया का सबसे यानि की most populated country है तो population की terms में वो क्या है सबसे पहले great leap forward यानि की GLF campaign अब GLF campaign का मतलब क्या है great मतलब महान, leap मतलब छलांग, forward मतलब आगे तो Mao Zidong ये नाम आप याद रखना एक बहुत ही महान करांतिकारी कह सकते हैं चाइना की history में तो Mao Zidong ने 1958 में एक campaign initiate यानि की start करा GLF जिसमें उनका focus था कि हमें industrialization करना है ताकि चाइना जो है वो production में बहुत आगे हो जाए तो इस तरह की campaign के साथ उन्होंने शुरुबात करी तो जिसमें focus था industrialization पर और rural areas की अगर हम बात करें तो rural areas में उन्होंने focus करा commune system पर commune system का क्या मतलब जहां पर छोटे छोटे जो landlords हैं उन्होंने मिल जुलकर cultivation शुरू करी तो अगर किसी के पास बहुत थोड़ी सी भी जमीन है तो उसने और लोगों के साथ मिलकर एक combine करके cultivation करना शुरू करा जिसको बोल दिया commune system तो ये वहाँ पर एक GLF campaign शुरू हुआ लेकिन 1959 से लेकर 1961 के दौरान एक बहुत भहेंकर वहाँ पर सूखा पड़ा जिसमें लगभग तीन करोड लोगों की जो मृत्य हुई तो तब जाकर ये GLF campaign हम कह सकते हैं खतम हुआ फिर इसी के बाद दूसरा campaign एक तरह से शुरू हुआ जिसका नाम था Great Proletarian Cultural Revolution अब Proletariat का क्या मतलब होता है Proletariat का मतलब होता है जब खूब सारे students या खूब सारे working professionals के हम जुन्ड को यानि की उनके collective ग्रुप को नाम दे दे तो उसको Proletariat कहते हैं तो Mao Zedong जो था वो इन तरह के युवा लोगों को motivational बाते बोलता था motivational quote सुनाता था और ये लोग वो सारी बाते एक लाल डाइरी में लिख लिया करते थे और धीरे-धीरे Mao ने अपनी एक सेना तयार कर ली थी जिसको बोलते थे Red Guards और ये लोग current जो उस समय की government थी उसको criticize करने का मेली काम करते थे और वो इन लोगों को दूर ले जाता था यानि की country yard outer area में ले जाता था और अपनी फौज को धीरे-धीरे इखटा करना शुरू कर ला था फिर इसके बाद खेर Mao की हो गई मृत्यू और फिर जो असली reforms चाइना में आये वो आये 1978 में जिसमें पहले चरण में reforms को agriculture, foreign trade और investment वाले sector में लाया गया और फिर उसके बाद धीरे-धीरे industrial phase में लाया गया अब यहाँ पर exam में जो दो नंबर का एक important question हम से पूछ सकता है कि चाइना की economy में एक dual pricing policy reforms के time पर follow की गई अब यह dual pricing policy क्या थी dual pricing policy का मतलब है नाम से दो-दो price अब दो-दो price कैसे तो आप देखो सबसे पहले farmers और industrial units को बोला गया कि आप कुछ fixed quantities तो pre-determined जो price है जो सरकार पहले से निर्धार कर देगी उसी पर आपको खरीदने बेचने पड़ेंगे लेकिन उसके ऊपर आपको जितनी भी quantity खरीदनी बेचनी है वो बाजार के यानि कि market के price पर आप खरीद सकते और बाजार का price कैसे निकलता है हमने class 11 में पढ़ा था जब demand और supply intersect करते हैं तो इस model को इसलिए बोलते है dual pricing system तो ये चाइना ने अपनाया था और इसके लावा चाइना ने special economic zones बनाए ताकि जो foreign investors हैं foreign निवेशक वो इतने जादा प्रोचाहित हो जाते थे चाइना में निवेश करने के लिए तो ये पाँच जो main बाते हैं चाइना की economy को लेकर वो हमें अच्छे से आनी चाहिए अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान पर हमारा दूसरा neighboring country तो पाकिस्तान को आजादी मिली 14 अगस्थ 1947 को जैसा कि हम जानते हैं और उसके बाद भी जो east पाकिस्तान है वो भी एक अलग से देश बन गया बांगलादेश उसको आजादी मिली 1971 में बाकी इसके अलाबा पाकिस्तान South Asia में located है और अगर हम population की बात करें तो पाकिस्तान फिफ्थ दुनिया का सबसे जादा populated countries में रैंक रखता है बांगी national language उर्दू है लेकिन official language English है अब पाकिस्तान की एकनॉमी के बारे में हम से सवाल पूछ सकते हैं तो वो थोड़ा सा important है तो पाकिस्तान की एकनॉमी आपको बिल्कुल हू बहू भारत वाली एकनॉमी जैसी ही छवी दिखाएगी यानि की इन्होंने भी हमारी तरह mixed economic system को चुना इन्होंने भी अपने यहाँ green revolution की शुरुआत करी जिससे productivity agriculture sector में बहुत ज़ादा भढ़ गई इन्होंने शुरुआती दौर में public sector को ज़ादा importance दी लेकिन फिर बाद में 80's के बाद दिरों ने private sector के रोल को दीरे-दीरे बढ़ाना शुरू कर दिया बाखी एक point थोड़ा सा इनका हटके है भारत से वो ये कि पाकिस्तान के यह हमेशा financial crisis क्योंकि थोड़े ज़ादा रहते थे तो इनकी जो remittances है foreign से, इनके जो help होते थे foreign bank से या world bank से वो थोड़े ज़ादा हुआ करते थे तो ये पाकिस्तान की एक नॉमी का एक brief लेखा जोका था Hello बच्चो, बच्चो क्या आपका भी सपना है chartered accountant बनने का और आप चाहते हैं अपनी CA की journey मेरे साथ, यानि की हमारी पूरी RKG team के साथ complete करना तो आपको करना है सिर्फ एक काम RKG CA Classes के app को आज ही download कीजिए यहाँ पर आपको CA Foundation, CA Inter और CA Final की आपकी complete journey की guidance मिलेगी RKG के साथ अपनी CA की तयारी करने के लिए आपको मिलते हैं दोनों options यानि कि अगर आप online घर बैठे तयारी करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं और अगर आप offline institute में आकर अपनी preparation करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं लेकिन आपको करना है सिर्फ एक काम RKG CA Classes के app को आज ही download करें इसका link आपको नीचे वीडियो के description में भी मिल जाएगा तो सभी प्यारे प्यारे बच्चों को मेरी तरफ से बहुत बहुत बेस्ट wishes I hope आपकी CA की जर्नी बहुत अच्छी रहे और आप एक बहुत अच्छी successful Chartered Accountant बन के निकले अब हम देखेंगे comparative study की भी तीनों countries जो हैं वो अलग-अलग चीजों के हिसाब से अगर हम compare करें तो कैसे हैं तो इसमें हम कुछ 4 या 5 अलग-अलग parameters आपके साथ discuss करेंगे तो जैसे सबसे पहले हम demographic indicators की बात कर लेते हैं तो demographic indicators में बात करें तो इंडिया की population आप देखी रहे हैं की second largest है दुनिया में जबकि China की जो है वो सबसे highest है तो जो भी highest होगा वो यहाँ पर आपको yellow highlighted मिलेगा और तीनों में जो भी lowest होगा वो आपको blue highlighted मिलेगा तो आप अपने आप यहाँ पर देख सकते हैं इसी तरह annual growth of population की बात करें तो पाकिस्तान की growth rate annual growth rate प्रतीशत में सबसे जादा है जबकि चाइना की सबसे कम है अगर हम density की बात करें यानि घनेपन की बात करें तो उसमें इंडिया की density सबसे जादा है और चाइना की density सबसे कम है इसी तरह sex ratio की अगर हम बात करें तो उसमें पाकिस्तान का sex ratio सबसे बहतर या सबसे बेकार है, Fertility Ratio की अगर हम बात करें, तो पाकिस्तान का Fertility Ratio सबसे जादा है 3.7, जबकि चाइना का Fertility Ratio सबसे कम है 1.6, और अगर हम Urbanization यानि शहरी करण की बात करें, तो चाइना में सबसे बहतरीन शहरी करण है 56% का और इंडिया में सबसे कम 33% का, तो यह कुछ Basic Comparative Studies हैं, जो हमें पता होने चाहें, इसके अलगर हम है Growth Rate of GDP, या जिसको आप Gross Value Added कहते हैं, उसकी बात करूँ, तो बहुत ही Simple है, तो चाइना में अगर आप पाकिस्तान में Reforms कब आये थे, 1990s में, तो इसी लिए, शुरू-शुरू में आप देखोगे, तो 80s वाले दौर में, इंडिया का GDP सबसे कम था Growth, और चाइना का GDP Double Growth Rate या Double Digit Growth Rate चल रहा था, तो उसका कारण यही था, क्योंकि चाइना में Reforms थोड़े से जल्दी आ गए दे, लेकिन अगर आप Recent Years में देखोगे, तो आपके लिए बड़ी गर्व की बात है, तो भारत का जो GDP Growth Rate है, वो सबसे Highest है, और पाकिस्तान का सबसे Lowest है, अब इसके बाद अगर हम तीसरी बात करें, Sectoral Contribution पर, तो इस बड़ी सी टेबल को हम दो अलग-अलग तरीकों से या नजरियों से पढ़ देख सकते हैं, Sectoral Composition या Sectoral Contribution का मतलब है कि तीन हमारे Main Sectors होते हैं, Primary, Secondary, Tertiary, जो आप इधर देख रहे हैं, यानि जहां लिखा है Agriculture, Industry और Service, तो अगर मैं बात करूं कि इनके कितने Contribution को, यानि कि GDP में कौन सा सेक्टर कितना Contribute कर रहा है, तो आप टेबल का अगर पहला पार्ट देखें, तो उसमें इंडिया में 16 प में Compare करेंगे, तो चाइना में भी Service Sector का Contribution GDP में 52 है, और पाकिस्तान में भी GDP में Contribution 57 परसेंट है, तो मतलब तीनों ही Countries में, GDP में Contribute करने में, जो सबसे ज़ादा योगदान दे रहा है सेक्टर, वो कौन सा सेक्टर है, Service Sector है, और अगर मैं बात करूं, Distribution of Workforce की, कि मतलब क कौन से सेक्टर में सबसे ज़ादा लोग involved है, जो काम कर रहे हैं, तो भारत में आप देखो, तो 43% लोग Agriculture में involved है, 25% लोग Industry में और 32% Service Sector में involved है, इसी तरह चाइना और इसी तरह पाकिस्तान, अब यहाँ पर एक मज़ेदार पॉइंट नोटिस करने वाला जो है, वो ये, कि इंडिया का अगर आप देखो, Agriculture Sector में जो GDP में Contribution है, वो सबसे कम है, सिर्फ 16 प्रतीशत, लेकिन Workforce जो लगी हुई है, वो सबसे ज़ादा लगी हुई है, 43%, तो इसका मतलब यह Disguised Unemployment का Indicator है, क्योंकि सबसे ज़ादा Workforce भी लगी हुई है Agriculture में, लेकिन Output में Contribution सबसे कम है, that means, लोग ज़ादा लगे हुए हैं, पर Output उतना बन रही रहा, तो यह Basically एक Interesting Point है, इस Comparison में, इसके बाद जो अगला comparison है, चौथा, वो सबसे Important है, वो आपको Learn करना है, एक्जाम में यानि रठना है, वो है Human Development Indicators, तो कुछ अलग-अलग Indicators है, Parameters है, जिस पर तीनों Countries को Compare किया जाता है, इंडिया, चाइना और पाकिस्तान को, सेम चीज है, सबसे बहतर को Yellow Highlighted कर रखा है, और सबसे खराब को Blue Highlighted कर रखा है, तो अगर हम बात करें, Human Development Index की या Value की, जो 0 से 1 के बीच में लाई करती है, 0 का मतलब होता है, सबसे बेकार, 1 का मतलब होता है, सब एगर हम देखें, तो इंडिया, चाइना और पाकिस्तान की अलग-अलग values है, जिसमें सबसे बहतर है, चाइना की और सबसे खराब है पाकिस्तान की, उसी हिसाब से rankings बन गई, HDI ranks, जो automatically सबसे बहतर है चाइना की, और सबसे बेकार है पाकिस्तान की, इसके लावा Life Expectancy की हम बात करें तो चाइना की सबसे अच्छी, पाकिस्तान की सबसे बेकार, then again अगर हम mean year of schooling की बात करें, तो चाइना की सबसे बहतर, पाकिस्तान की सबसे खराब, GDP per capita की अगर हम बात करें, PPP, Purchasing Power Parity, इसका मतलब होता है कि पूरी दुनिया में अलग-अलग करंसियां चलती हैं, लेकिन फिर भी हम हर country के GDP को US dollar की terms में ही measure करते हैं, ताकि comparability बनी रहे, इसलिए आप bracket में ऐसा देख रहे हो, PPP, US dollar, तो GDP per capita की बात करें, तो चाइना का सबसे बहतर, और पाकिस्तान का सबसे घटिया, पीपल below poverty line की बात करें, तो उसमें भी चाइना का सबसे बहतर, पाकिस्तान का सबसे बेकार, infant mortality rate की बात करें, तो चाइना का सबसे बहतर, पाकिस्तान का again सबसे बेकार, maternal mortality rate की बात करें, तो चाइना का सबसे बहतर और पाकिस्तान का सबसे बेकार, इसके अलावा भी कुछ other parameters हैं वो आप सिर्फ एक बात देख सकते हैं just go through कर सकते हैं कि कितने प्रतीशत population improved sanitization का प्रयोग करती है या population जो है वो कम से कम जिनके पास basic drinking water पीने की सुविधा available है या इसके अलावा कितने प्रतीशत बच्चे undernourished हैं यानि कि जिनको proper nutrition नहीं मिल पाता तो इस तरह के भी कुछ और parameters है तो ये हैं पूरे human development indicators और तीनों countries का comparison अब आता है chapter का आखरी mode यारी की comparisons खतम होने के बाद appraisal तो इसमें इंडिया की appraisal तो हमारा पूरा एक तरह से course ही है तो इसलिए उसके बारे में हम discuss नहीं करते क्योंकि हम पूरी Indian economy तो पढ़ते ही है तो हम appraisal करते हैं चाइना और पाकिस्तान की policy या उनके बारे में तो अगर मैं पहले चाइना की बात करूँ तो चाइना ने reforms जो है वो सिर्फ compulsion की वज़े से नहीं चुने यानि की इंडिया और पाकिस्तान पर तो World Bank की शर्तों का दबाव था इसलिए हमारे हाँ 1990s में globalization, liberalization, privatization आया जबकि चाइना के हाँ reforms 1978 में उनकी अपनी मर्जी से ही शुरू हो गए तो ये चाइना को थोड़ा different बनाता है हम लोगों से, इसके अलावा क्योंकि चाइना जो है वो 1978 में ही शुरू हो गया reforms तो वो थोड़ा जल्दी हमारे से आगे भढ़ गया लेकिन फिर भी उसमें कुछ बुरे और कुछ प्रभाव ऐसे पड़े जो चाइना के लिए अच्छे नहीं थे तो उन में से मैं आपको कुछ बता देता हूं कि pre-reform period में चाइना की जो health services थी वो बहुत बेकार थी इसके अलावा जो commune system था चाइना का वो बहुत बढ़िया था जिसकी बदौलत छोटे-छोटे cultivators भी मिल जुलकर आपस में cultivation भढ़ा पाए या production को भढ़ा पाए तो यह हम कह सकते हैं कि एक बहतर point था चाइना के अंदर फिर इसके बाद लेकिन अगर हम बात करें कि जो GLF campaign आये या जो दूसरे reforms आये उससे पहले माउवाले उन्होंने GDP को इतना नहीं increase करा जितनी expectation थी हम कह सकते हैं यह एक बेकार point है इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि 1978 से पहले जो सरकार ने महां की government ने जो steps लिये थे वो इतने कारगर सावित नहीं हुए तो growth rate कोई जादा नहीं बढ़ा तो यह भी हम कह सकते हैं कि एक बेकार point था फिर 1978 के बाद जर reforms आए तो वहां से ultimately चाइना की हम कह सकते हैं कि growth तेजी से बढ़ी क्योंकि वहां से एकदम से industrialization बहुत pick up हुआ और फिर production जो है चाइना का वो सबसे जादा होना शुरू हो गया तो यह बात यहाँ पर हमको दे रखी है इसके अलावा चाइना की infrastructure facilities जो थी वो भी बहुत बहतर हुई और agriculture sector हो education हो health हो हर sector में यानि की reforms आने के बाद चाइना ने तरक्की करी और उसमें improvement हुई तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि चाइना की pre-reform से पहले की और post-reform यानि की reforms के बाद की जो उसका लेखा जोखा summarized यह है फिर अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के तो economic indicators जो थे वो almost खराब थे बलकि एक सबसे interesting बात पाकिस्तान के साथ तो यह हुई कि बीच में एक दौर ऐसा था जहां पर पाकिस्तान के हालात फिर भी ठीक हुए और reforms आने के बाद उल्टा और खराब हो गए हाला कि recent years में अब उनकी हालत थोड़ा पहले से बहतर हुई है तो यह बात यहाँ पर दे रखी है अगर आप second point पढ़ेंगे कि जो गरीब लोगों का proportion है 1960s में was more than 40% which declined to 25% in 1980s but started again rising in 1990s तो पाकिस्तान में थोड़ी सी कहानी उल्टी हुई कि reform आने के बाद हालात जो है वो थोड़े से और खराब होने शुरू हो गए तो अब इस पे एक सवाल बन सकता है कि भाई ऐसे क्या reason थे जिसकी वजए से गरीबी पाकिस्तान में reforms आने के बाद भी भढ़ती रही ऐसे क्या reasons थे या उनका growth ऐसा क्यों हुआ कि reforms भी आ गए लेकिन गरीबी कम नहीं हो रही तो यहाँ पर आप समझना कुछ important facts हैं पहला तो यह कि उन लोगों ने बहुत ही जादा dependence अपने rainfall पर ही छोड़ रखी दे कोई technological advancement नहीं agriculture में तो बस अगर बारिश अच्छी हुई तो फसल अच्छी हुई otherwise सब कुछ fail इसके लाबा बहुत सारे countries foreign exchange कमाने के लिए क्या करते हैं exports करते हैं goods लेकिन पाकिस्तान को foreign exchange goods export करके नहीं मिलता था सिर्फ और सिर्फ उनके workers जो कहीं और काम कर रहे हैं वहां से वो जो remittance भेजते थे बस वहां से कमाई होती थी तो ये इस वज़य से कारण है पाकिस्तान में गरीबी का इसके लाबा loan का burden obviously बहुत ज़ादा हो चुका था पाकिस्तान पर क्योंकि उन्होंने पहले भी assistance ले रखी थी वर्ल्ड बैंक और other bank से और reforms period में तो ले ही ली तो कहीं ना कहीं ये कारण है ऐसे जिसकी जैसे पाकिस्तान में फिर से reforms आने के बाद गरीबी कम नहीं हो यह उल्टा भड़ती रहे लेकिन recent years में अब वो graph थोड़ा सा पहले से बहतर है तो ये है बच्चो basically पाकिस्तान का पूरा अप्रेजन तो कुल मिलाकर इस chapter में आपको बहुत ही simple चीजे करनी है क्या-क्या इंडिया चाइना पाकिस्तान के कुछ comparisons करने है और mainly चाइना की economy को समझना है पाकिस्तान की economy के कुछ brief points समझने है और last में दोनों के appraisals करने है तो ये था बच्चो आज के हमारे इस lecture में I hope आपको पूरा वीडियो lecture अच्छे से समझ आया होगा मुझे please comment करके बताना कि आपको इस topic में कौन-कौन सी चीज़े आसान लगी या कोई मुश्किल चीज जो आपको इस lecture में लगी तो वो भी please मुझे mention करके नीचे जरूर बताना क्या बच्चों के 5 number कट जाएंगे boards में किस बात के मतलब जब ये पढ़ाई के अलावा break लेते हैं तो Instagram पर time waste करते हैं और अभी तक मेरे को follow नहीं कर रहें तो ठीक है बच्चों के motivation चाहिए हैं हाँ बच्चों को तो motivation के लिए मेरे tweet तो follow करते ही होंगे क्या नहीं करते तो ठीक है बच्चों की मर्जी इनके number भी कटेंगे ना इनको motivation मिलेगी ना इनका professional circle बड़ा होगा ठीक है कोई बात नहीं